दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एनटीपीसी एनर्जी लिमिटेड आईपीओ के बारे में। दोस्तों एनटीपीसी ग्रीन जो कि अभी के टाइम हमें आईपीओ आज ओपन होते हुए देखने को मिल चुका है, क्या व्यू रहेगा मेरा आपके साथ शेयर करूंगा। हालांकि दोस्तों अप्लाई करना नहीं करना वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, बट इस वीडियो के बाद आपका जो व्यू है वो ऑलमोस्ट क्लियर होते हुए देखने को मिलेगा। सो गाइस, डिटेल में एनालिसिस करेंगे एंड आज का जो सब्सक्रिप्शन डेटा है वो भी चेक करेंगे। एंकर इन्वेस्टर्स की तरफ से बड़ा फंड आने वाला है, उसको भी इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आज है उन्नीस नवंबर, तो आज यहाँ पे आईपीओ आपका ओपन हो चुका है। आईपीओ आपका यहाँ पर जो है बाईस नवंबर को हमें क्लोज होते हुए देखने को मिल जाएगा। कल महाराष्ट्र में इलेक्शन डे है, तो इलेक्शन की वजह से कल आपका मार्केट क्लोज है। इक्कीस और बाईस को यहाँ पर आईपीओ हमें बाईस तारीख को हमें क्लोज होते हुए देखने को मिलेगा। एंड अलॉटमेंट कब मिलेगा, देखिए नॉर्मली अगर देखा जाए तो अगर आपने अप्लाई किया है तो आपको जो अलॉटमेंट है, अलॉटमेंट स्टेटस आपको पच्चीस नवंबर को चेक करते हुए नजर आएगा। एंड अगर अलॉटमेंट नहीं मिलता है तो आपका जो रिफंड है वो छब्बीस नवंबर की डेट को देखने को मिलेगा। डीमैट में शेयर यहाँ पर कब क्रेडिट होंगे, देखिए डीमैट की बात की जाए तो यहाँ पे छब्बीस नवंबर को डीमैट में भी क्रेडिट हो जाएंगे और लिस्टिंग जो है इस आईपीओ की होगी सत्ताईस नवंबर को। सत्ताईस नवंबर को ये आईपीओ हमें लिस्ट होते हुए भी नज़र आ जाएगा। और अगर बात की जाए यहाँ पर cut off time UPI main date का जो है वो यहाँ पे बाईस नवंबर, जिस दिन आईपीओ क्लोज होगा उस उस दिन के शाम पाँच बजे तक यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप अप्लाई इसमें नहीं कर सकते। सो गाइस, इस आईपीओ में यहाँ पर जो इसका इस प्राइस बैंड है, फेस वैल्यू है वो इसकी दस रुपये है और प्राइस बैंड रखा गया एक सौ दो और एक सौ आठ। एक्सपेक्टेशन ये थी जब ये ऑलमोस्ट यहाँ पे जनवरी के टाइम जब इसकी बात चल रही थी ना, तब दोस्तों एक्सपेक्टेशन ये थी कि जिस प्रकार से इरेडा का तीस रुपये का प्राइस था वैसे ही कहीं ना कहीं इसका भी तीस या चालीस रुपये के आसपास प्राइस बैंड आएगा। बट एक्सपेक्टेशन के मुताबिक अगर देखा जाए तो डबल से भी ज़्यादा यहाँ पे हमें प्राइस बैंड देखने को मिला, तो इसी वजह से इसके ऊपर जो है रिस्पॉन्स काफ़ी कम देखने को मिल रहा है। एक सौ दो, एक सौ आठ का यहाँ पे प्राइस बैंड हमें नज़र आ रहा है। एक सौ अड़तीस स्टॉक यहाँ पर जो है पर लॉट में आपको देखने को मिलेंगे। दस हज़ार करोड़ का ये जो है फंड रेजिंग कर रहे हैं, जिसमें से दोस्तों एंकर इन्वेस्टर्स की तरफ से भी अच्छा खासा फंड यहाँ पे निकल के आ रहा है। सो गाइस, अगर बात की जाए तो एंकर इन्वेस्टर्स यहाँ पर जो है ऑलमोस्ट thirty nine point five six percent पैसा लगाने वाले हैं। क्यूआईबी वाले यहाँ पर जो है twenty six point three seven percent का इनका भी कोटा है। और एनआई की बात की जाए तो यहाँ पर जो है थर्टीन परसेंट तक का कोटा है। एनआई में एनआई एचएनआई मतलब कि दोस्तों उसमें अगर बिग एचएनआई की बात की जाए, बिग एनआई की बात की जाए तो यहाँ पे eight point seven nine percent quota मिला है। और स्मॉल एनआई की बात की जाए तो यहाँ पे फोर पॉइंट फोर परसेंट का कोटा हमें देखने को मिल रहा है। रिटेल इन्वेस्टर्स का कोटा नॉर्मली कम ही है, तो इनका तो यहाँ पे आज फर्स्ट डे ही सब्सक्रिप्शन हो चुका है। एट पॉइंट सेवन नाइन परसेंट का यहाँ पे इनको कोटा मिला है, जिसमें इनकी शेयर होल्डिंग कैटेगरी भी मौजूद है। और एम्प्लॉयज़ की बात की जाए तो एम्प्लॉयज़ में आपको देखने को मिलेगा टू पॉइंट वन परसेंट इनका भी कोटा है। एंड अदर शेयर ऑफर यहाँ पर जो है टेन परसेंट हमें अदर्स भी होते हुए देखने को मिल रहे हैं। सो गाइस जो यहाँ पे तीन हज़ार नौ सौ साठ करोड़ रुपए ये यहाँ पे एंकर इन्वेस्टर से फंड रेजिंग कर लेंगे, जो कि इनके लिए बहुत ही अच्छी चीज़ है। एंकर इन्वेस्टर तीन हज़ार नौ सौ साठ करोड़ रुपए तक का इन्वेस्टमेंट यहाँ पे करने वाले हैं, जिसमें से दोस्तों इनके लॉक इन पीरियड की बात की जाए एंकर इन्वेस्टर्स की, ये इन्वेस्टमेंट करेंगे तो इन्वेस्टमेंट करने के बाद फिफ्टी परसेंट जो स्टॉक्स है लिस्ट होने के बाद पच्चीस दिसंबर को सेल कर पाएंगे और बाकी जो फिफ्टी परसेंट स्टॉक्स है वो यहाँ पे तेईस फरवरी को यहाँ पे इनका लॉक इन पीरियड हमें खत्म होते हुए देखने को मिलेगा। तो एंकर इन्वेस्टर्स की भी एक बड़ी होल्डिंग्स हमें देखने को मिलेगी तीन हज़ार नौ सौ साठ करोड़ रुपए की। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर आज का सब्सक्रिप्शन देख लेते हैं। बिजनेस वगैरह तो मैंने आपको कल के वीडियो में ही समझा दिया था कि एनटीपीसी में इसके बिजनेस वगैरह क्या क्या चीज़ें हैं। सब्सक्रिप्शन की दोस्तों अगर मैं बात करूं तो क्यूआईबी वालों ने यहाँ पे आज बहुत कम ही बिडिंग की है, ऑलमोस्ट यहाँ पे zero point zero zero times ही देखने को मिल रहा है, बट उसमें से भी यहाँ पे कुछ थोड़ी सी बिडिंग हुई है। क्यूआईबी वालों की बात की जाए तो टोटल अभी तक जीरो ही है और एनआई वालों की बात की जाए तो जीरो पॉइंट वन सिक्स है, जिसमें से एनआई में यहाँ पर जो बिग एनआई है उन्होंने यहाँ पे zero point zero eight subscription किया है और जो स्मॉल एनआई है उन्होंने यहाँ पे zero point double three times यहाँ पे सब्सक्रिप्शन करते हुए देखने को मिल रहे हैं। रिटेल इन्वेस्टर्स की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे देखने को मिल रहा है one point four two times retail investors का यहाँ पे हमें इतना होते हुए नजर आ रहा है, जो कि ऑलमोस्ट यहाँ पे जितनी भी इनकी कैटेगरी थी, जितना इन्होंने इनसे मांगा गया था उतना इन्होंने यहाँ पे अप्लाई कर लिया है। एम्प्लॉयज़ की बात की जाए तो एम्प्लॉयज़ यहाँ पर देखिए एम्प्लॉयज़ का कोटा बहुत कम था रिटेल इन्वेस्टर्स के मुकाबले अगर देखा जाए तो उनका कोटा बहुत कम था, बट उनका भी यहाँ पे टोटल सब्सक्रिप्शन नहीं हुआ, zero point one eight times यहाँ पे उनका हमें सब्सक्रिप्शन देखने को मिल रहा है। अदर्स की बात की जाए तो यहाँ पे zero point six one and total जो आपका सब्सक्रिप्शन हुआ है वो देखने को मिल रहा है जीरो पॉइंट थ्री फाइव टाइम्स। तो अभी तक ये आईपीओ यहाँ पे पूरा नहीं भरा है। दूसरी एक दिक्कत हमें ये भी देखने को मिल रही है कि मार्केट के ऊपर प्रेशर है। मार्केट मॉर्निंग के टाइम 300 पॉइंट अप था, अभी के टाइम यहाँ पर सिर्फ 60 पॉइंट ही अप है। तो जब तक ये कंपनी लिस्ट होती है तब तक अगर और भी मार्केट गिरता है तो उसके ग्रे मार्केट प्रीमियम में लिस्टिंग गेन के ऊपर भी इंपैक्ट पड़ सकता है। तो यहाँ पर रिटेल इन्वेस्टर्स क्या ट्रैप हो सकते हैं, देखिए मेरे हिसाब से क्या क्या चीज़ें पॉसिबल है वो मैं आपके साथ यहाँ पे शेयर करूँगा। सब्सक्रिप्शन मेरे हिसाब से यहाँ पर जो है अभी के टाइम जो जीरो पॉइंट थ्री फाइव टाइम का चल रहा है, क्यूआईबी वगैरह ऑलमोस्ट यहाँ पे मिला के मैक्सिमम सब्सक्रिप्शन यहाँ पे टेन टाइम तक जा सकता है। इससे ऊपर जाने के चांसेस कम ही रहेंगे, टेन टाइम से नीचे नीचे रहने के चांसेस यहाँ पे ज़्यादा रहेंगे। क्यूआईबी वगैरह मतलब थर्ड डे का लास्ट यहाँ पे सब्सक्रिप्शन टेन टाइम से नीचे रहने के चांसेस जो है वो थोड़े हमें ज़्यादा देखने को मिलेंगे। और अगर बात की जाए दोस्तों ग्रे मार्केट प्रीमियम की तो वो भी इतना कुछ खास नहीं चल रहा है। ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात की जाए तो नॉर्मली वन परसेंट का ही हमें देखने को मिल रहा है। अब इसमें दोस्तों ये है कि एंडिंग के टाइम ग्रे मार्केट प्रीमियम कितना होता है ये भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मेरे हिसाब से जो एंडिंग के टाइम ग्रे मार्केट प्रीमियम होगा या तो आपका फाइव परसेंट नेगेटिव में होगा या फिर फाइव परसेंट अप। फाइव परसेंट से ज़्यादा अप होने के चांसेस थोड़े से कम ही है क्योंकि मार्केट भी आपका प्रेशर में है और उसी के साथ साथ सब्सक्रिप्शन में भी हमें यहाँ पर इतना ज़्यादा रिस्पॉन्स, इतना भी बड़ा रिस्पॉन्स हमें देखने को नहीं मिल रहा है। देखिए रीज़न क्या है, अब यहाँ पे मैं आपको समझा देता हूँ। स्टॉक ये जो आईपीओ लाया जा रहा है वो ओवर वैल्यूएशन के हिसाब से लाया जा रहा है मेरे हिसाब से, क्योंकि अगर देखा जाए पी रेशियो कंपैरिजन हम कर लेते हैं अभी के टाइम, सो गाइस यहाँ पे एक्चुअली होता क्या है कि जो पीएसयू स्टॉक्स होते हैं ना, अब ये एनटीपीसी ग्रीन एनर्जी जो आईपीओ है ये कंपनी एक पीएसयू कंपनी है, गवर्नमेंट कंपनी है। और गवर्नमेंट कंपनी में ऐसा कम ही बार होता है कि जहाँ पे ओवर वैल्यूएशन पे आईपीओ लाया जाए। गवर्नमेंट जो होती है वो बिल्कुल लोअर वैल्यूएशन पे ही आईपीओ लाती है, क्योंकि वो ओवर वैल्यूएशन पे आईपीओ बहुत कम बार लाती है। प्राइवेट कंपनी अगर ओवर वैल्यूएशन पे आईपीओ लाती है तो वो एक बात हम समझ सकते हैं, किसी प्राइवेट कंपनी का हाई पीई पे आईपीओ आ रहा है तो वो बात एक जायज़ बात है, वो कुछ भी कर सकते हैं प्राइवेट कंपनी। बट गवर्नमेंट यहाँ पर इस वैल्यूएशन पे आईपीओ ला रही है तो नॉर्मली अगर देखा जाए तो ये थोड़ा हायर वैल्यूएशन देखने को मिल रहा है फर्स्ट टाइम, जिसकी वजह से नॉर्मली इसके ऊपर रिस्पॉन्स कम आ रहा है। अगर आप सेक्टर वाइज कंपैरिजन करेंगे तो हमें ये देखने को मिलेगा कि सेक्टर का पी, ये कंपनी ग्रीन एनर्जी के अंदर हमें वर्क करते हुए नजर आ रही है, तो सेक्टर का पी चल रहा है आपका 35 का। और बाकी जो कंपैरिजन में कंपनी है, जैसे इसकी पेरेंट कंपनी है एनटीपीसी, सेक्टर का पी चल रहा है 35, इसका पी चल रहा है 16। पावर ग्रिड की बात की जाए, सेक्टर का पी है 35, इसका पी है 18। अगर बात की जाए अदानी ग्रीन, जो कि इस सेगमेंट की सबसे हाई पी की कंपनी है और इसके ऊपर भी अभी के टाइम सेलिंग चल रही है, 34 का सेक्टर का पी है, इसका पी है one thirty three, one seventy three का। अदानी पावर का सेक्टर से आधा पी है। टाटा पावर सेक्टर के बराबर चल रहा है, फिर भी ये स्टॉक प्रेशर में है। जेएसडब्ल्यू की बात की जाए तो यहाँ पर सेक्टर से डबल ऑलमोस्ट हमें देखने को मिल रहा है। अदानी एनर्जी सॉल्यूशन सेक्टर से डबल है, बट यहाँ पे अगर आप चेक करेंगे तो सेक्टर का यहाँ पे 34 है एंड इसका हमें देखने को मिल रहा है 263। मतलब ये जो कंपनी है ये अदानी ग्रीन को ग्रीन से भी काफ़ी ज़्यादा हायर पी पे ट्रेड कर रहा है। तो मे बी यहाँ पे आने वाले टाइम में हमें ये भी देखने को मिल सकता है कि लिस्टिंग के बाद हो सकता है ये और ऊपर ना जाए, लिस्टिंग के बाद हो सकता है इसमें सेलिंग बने, क्योंकि हो सकता है एलआईसी जैसा भी हमें देखने को मिले। एलआईसी में क्या हुआ था कि स्टॉक लिस्ट हुआ, लिस्ट होने के बाद यहाँ पर हमें ड्रॉप होते हुए नजर आया और काफ़ी ज़्यादा तक लोगों, काफ़ी ज़्यादा टाइम तक लोगों का पैसा फंसा। तो मे बी यहाँ पे ये भी हो सकता है, क्योंकि देखिए अब यहाँ पर आईपीओ आपको देखने को मिल रहा है एक सौ आठ रुपये का प्राइस और यहाँ से दो सौ तिरसठ का तो अभी पी चल रहा है। तो आप ये एक्सपेक्टेशन रखते हो कि ये लिस्ट होने के बाद वन फिफ्टी रुपीज़ के लेवल्स पे जाएगा, और अगर ये वन फिफ्टी रुपीज़ के लेवल्स पे चला भी गया तो यहाँ पे इसका पी हो जाएगा आपका 350 प्लस। तो इस पी पे जाना थोड़ा पॉसिबल नहीं है मेरे हिसाब से। लिस्ट होने के बाद एक प्रॉफिट बुकिंग आएगी एंड स्टॉक में अगेन सेलिंग बन सकती है, ये मेरा मानना है, क्योंकि वैल्यूएशन थोड़ा सा हाई है। तो उस बेसिस पे अगर देखा जाए तो चीज़ें मुझे सही नहीं लग रही है मेरे हिसाब से। नॉर्मली मैं तो दोस्तों अवॉइड करूंगा। आपका यहाँ पर क्या व्यू रहेगा मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और उसी के साथ साथ जो लोग बड़े लार्ज में ऑर्डर लगा रहे थे तो थोड़ा सा अवॉइड कीजिए, क्योंकि दोस्तों नॉर्मली क्या है कि हम आईपीओ में क्यों जाते हैं लिस्टिंग गेन के हिसाब से, और जहाँ पे हमें लिस्टिंग गेन ही नहीं मिल रहा है तो नॉर्मली वहाँ पर रिस्क लेने के थोड़े से रिस्क लेना ज़रूरी नहीं है। जैसे कि होंडा में हमें देखने को मिला, सेम सिचुएशन यहाँ पे भी हो सकती है, ये मेरा मानना हो सकता है मैं गलत निकलूँ। आपका आपका दोस्तों यहाँ पर क्या व्यू है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अभी पी रेशियो के हिसाब से अगर चीज़ें देखी जाए तो स्टॉक थोड़ा सा हमें ओवरबॉट ही देखने को मिल रहा है। Thank you.